विनाए गडेश मंदिर और आप देख सकते हैं पूरा लुक इस मंदिर में भगवान गडेश जी की एक मूर्ती ऐसी भी है जिसमें दशानन की तरह दस सर लगे हुए है आप देख सकते हैं पूरा मंदिर का लुक आप देख सकते हैं श्री लाला राम चरण जी ठीक है आप देखिए देकि जितना दिखाया बड़िया दिखाया है और लेकिन दर्शन जहूर करा दिये आपको अब दोस्तों गूड इवनिंग एंड वेलकम चुमाई नीव लॉग दोस्तों इस समयम लोग कानपूर के कैनाल रोड में खड़े हैं और श्री सिद्धी विनाय गडेश मंदिर में आपको दशन कराने लिए के आए इस समयम लोग कानपूर से लाइब हैं आईए आपको कन के माद्याम से दिख रहा है अभी आपको अंदर लेके जाएंगे दर्शन कराने इस समयम लोग कानपूर के कैनाल रोड में खड़े हुए हैं और पब्लीक का पंदाजा लगा सकते हैं कितनी पब्लीक है ठीक है पब्लीक और यह है पंडाल ठीक है और यह बपाजी का हम लो साथ देने वाले पंडे जी ठीक है और सामने श्री सिद्धी विनायक गडेश मंदिर आईए आपको लेके जलते हैं दर्शन कराने पूल देदे ना कि दोस्तों फानेली हम लोग हमारा भाई मिल गया है और क्रपा से श्रूद उतारने की फैसिलिटी प्रोवाइड हो चुकी है इस समय आपको आप खड़े हैं सिद्धी विनायक गडेश मंदिर ठीक है जो की कानपुर में बढ़ता है कैनाल रोड के पास आप देख सकते हैं फर्स्ट लोग आईए आपको दर्शन कराने लेगे चलते हैं और यह बहिया नरायन सूट से ठीक है हम लोगों ने लिदू ले लिए गनपदी पपाजी के और यह है दोस्तों फ्रंट व्यू स्री सिद्धी विनायक गडेश मंदिर जो की कानपुर के कैनाल रोड में बढ़ता है बहुती बढ़िया इतियास है आपको पूरा इतियास आपको हम बताएंगे और परशाद ले लिया है अब जाते हैं दर्शन करने आपको बताते हैं अब पूरा व्यू दिखाते हैं स्री सिद्धी विनायक गडेश मंदिर का दोस्तो शहर में गडेश महुसफ की शुरुवाद घंटा घर के कैनाल रोड से हुई थी यहाँ पर इस ते सिद्धी विनायक मंदिर में भगवान गडेश के दस स्वरूप विराजमान हैं और आपको यही बता दे अजादी के पहले इसी मंदिर में शहर का पहला गडेश म मौसफ आयोजित किया गया अंकल जी है सेवा करते हुए मंदिर की ठीक है अब दोस्तो मंदिर में संग मरमर की मूर्ती के अलावा पीतल के गडेश भगवान जी के साथ रिद्धी जी और सिद्धी जी को भी स्थापित किया गया है मंदिर में विग्न हरता के साथ उनके बेटे शुबलाप की प्रतिमाई भी स्थापित है मंदिर के दूसरे खंड पर गडेश भगवान जी के नौ रूपों को स्थापित किया गया था इस मंदिर में भगवान गडेश जी की एक मूर्ती ऐसी भी है जिसमें दशानन की तरह 10 जर लगे हुए है, आप देख सकते हैं पूरा मंतिर का लुक ठीक है, और हमने इसको दोस्तो लू किया गया था कि बिकॉस मुझे पता नहीं था यहां camera allowed है की नहीं है ठीक है लेकिन उन्होंने मना कहा तो उन्हें camera बंद कर दिया ठीक है लेकिन आपको हम दिखा देते हैं थोड़ा बहुत जो भगवान जी की प्रतिमा है ठीक है और यह देखे दोस्तो पूरा front view है और allowed नहीं था that's why हम लोगों ने शूट नहीं किया लेकिन आपको हम लोगों ने दर्शन करा दिये तो दोस्तो आप लोग भी आईए दर्शन करिये कानपुर के गंटा करके कैनाल रोड में इस्ते स्री सिद्धी विनाय करीश मंदिर जी के ठीक है आज था बुदवार और हम लोगों ने दिखाया बढ़िया दिखाया है लेकिन दर्शन जहूर करा दिये आपको तो बस यहीं कहूंगा कि वहां आप पूर सकते हैं कि बस एक मिनट के लिए कैमरा में खोल लूँ तो वह एलाउट कर देते हैं ठीक है तो यह है संस्थापक आप देख सकते हैं श्री लाला राम चर और बस इतना कहेंगे वीडियो को लाइक करिए शेयर करिए सस्क्राइब करिए और आगे शेयर करिए जैसे कि और लोग को भी दर्शन हो पाए अगर आप लोग को हमारी मेनत अच्छी लगती है तो एक सस्क्राइब का बटन तो जरूर मनता है गनपती पपा मोरिया मंगल म और आगे की वीडियो कौन सी होगी सोचिए तो दोस्तों आपको जितना दिखा पाए उतना देख लिजेगा और दर्शन कर लिजेगा विकॉस एलाउड नहीं है यहाँ पे कैमरा दिखाना विकॉस आप सम श्यूस है और दूसरी बात आपको भग तो जरूर दिखा सकते है और आप भग दिखाए उतना दिखा दिया और आप दिखाना दिया है और एक भंतadar का दिन है और और आज तो गनपदेपा का दिनी है और वस इतना ही कहेंगे अगर वीडियो अच्छी लगी हूं चलिके सक्राइब करिए बाकी आपको पूरा व्यू दिखाते हैं दोसों जैसे कि आपको पता है श्री सिद्धी विनाय कडेश मंदे टारेक्ट सामने पंडाल लगा है बपा जी का और जैसे कि आपको पता कानपूर के छह मुश्ट पंडाल आपको दिखाए है जो की बढ़िये तरीके से हम लोग और यह है बपा जी का पंडाल जो की श्री सिद्धी विनाय कडेश मंदिर के चज़ सामने पड़ता है आप देख सकते हैं पूरा व्यू है और यहां पे बग्दगर्ण परशाद लेते हुए ठीक है बपा जी का परशाद ले रहे हैं से बड़ा तरीके से और यह पपा जी का है दोस्तों मेरे भाई जितना हम दिखा पाए उतना आपको दिखाया आप पस परशाद करते हैं ठीक है बपा जी का और जो जो इस वीडियो को देंगर आए प्रपा जी उसका घर में शुक्-सम्रदी जनका भ्यवब हमशा मनाय रखे ठीक है और इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब ज्रूर कर देना भाई क्योंकि हम लोग कानपूर में जितना भी और रहा है प्रोग मंदिर अंदर जितना दिखाए उतना दिखा दिए आपको और यह बापा का पंडार और मने रोमारी यूट्यूब चैनल यह से ब्लॉग में जाहिए भारत भारत माता की जाहिए